बच्चों, यदि प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों के समीकरण को हल करना हो, अर्थात solve the equation based on ITF, तब हमें निम्न वर्किंग रूल अर्थात कार्यविधि को अपनाना होगा। पहला पॉइंट ध्यान रखना होगा, प्रतिलोम फलन को हटाकर सरल समीकरण में बदलना। दूसरा पॉइंट ध्यान रखना होगा, राइट हैंड साइड में यदि pi by two comma pi या पाई बाई टू का कोई गुणज है तो लेफ्ट हैंड साइड से एक पद राइट हैंड साइड में पक्षांतर करेंगे एवं फिर उसे सरल करेंगे। और तीसरा पॉइंट हमें ध्यान रखना होगा बच्चों, लेफ्ट हैंड साइड एवं राइट हैंड साइड को समान प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन में बदलकर फिर हम उसको सरलतम रूप में लाएंगे। और यदि हम इन बिंदुओं को यदि ध्यान रखते हैं, रखते हुए यदि किसी समीकरण को हल करते हैं तो हम बड़ा आसानी से समीकरण को हल कर सकते हैं और अभीष्ट हल को हम प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए बच्चों, हम प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों के समीकरण को कैसे हल करते हैं ये आपने इनकी कार्यविधि देखा। अब हम इस पर एक क्वेश्चन लेते हैं और इस समीकरण को हल करके देखते हैं। मैं क्वेश्चन लिखता हूँ, ये क्वेश्चन है, समीकरण को हल कीजिए। और ये समीकरण है two tan inverse of cos x is equal to tan inverse of two cosec x, two cosec x. इसको हल करना है बच्चों। तो चलिए हम हल करते हैं इसको। हमको जो प्रतिलोम त्रिकोणमिति समीकरण दिया है उस पर विचार करना है। दिया है two tan inverse of cos of x is equal to tan inverse of two cosec of x. अब बच्चों इसमें ध्यान रखने योग्य बात क्या हो सकती है इसमें कि जब भी हम त्रिकोणमिति समीकरण को हल करते हैं तो कोशिश ये रहता है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में समान प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन होना चाहिए, या नहीं है तो हमारा कोशिश ये होना चाहिए कि दोनों पक्षों में समान प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन लाना है। तो अब यहाँ पर टू टेन इनवर्स ऑफ this है, जबकि इधर टेन इनवर्स, तो पहले हमको इस टू को हटाना है। तो ये टू कैसे हटेगा सोचना है। तो हमारे लिए एक फार्मूला है, ये फार्मूला को हम अप्लाई करेंगे। ये सूत्र है टू टेन इनवर्स एक्स का फार्मूला है। तो टू टेन इनवर्स एक्स, इसको हम टेन इनवर्स के रूप में रूपांतरित कर सकते हैं। Two tan inverse x is equal to tan inverse of two x upon one minus x square. ये रूपांतरण सूत्र है टू टेन इनवर्स एक्स का। तो हम यहाँ पर two tan inverse of this, इस पर हम फार्मूला लगाएंगे। तो ये हो जाएगा बच्चों tan inverse of two of this, यानी two cos x upon one minus cos square x is equal to tan inverse of two cosec of x. अब ऑब्जर्व करिए यहाँ पर कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों में समान प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन दिख रहा है, tan inverse of this, tan inverse of this. तो इसको हटाने के लिए आप दोनों पक्षों का टेंजेंट ले लीजिए। तो दोनों पक्षों का टेंजेंट लेंगे तो ये हट जाएगा बच्चों, फार्मूला आपका अप्लाई हो जाएगा tan inverse of tan of x is equal to x, ये हम अप्लाई कर देंगे। तो दोनों पक्षों का जब हम टेन लेंगे तो ये हट जाएगा और ये रह जाएगा two cos of x upon one minus cos square x is equal to two cosec of x. इसको थोड़ा और सरल करते बच्चों, दोनों तरफ टू कैंसिल कर दीजिए। ये हो गया कॉस ऑफ एक्स और ये हो गया one minus cos square x, that is sine square x, सर्व समीकरण लगा दीजिए, और कोसेक एक्स। फिर सरल कीजिए। अब इसको हल करने के लिए सिर्फ एक त्रिकोणमितीय अनुपात में बदलिए, तो हम और बदलने की कोशिश करते हैं। कॉस एक्स इक्वल टू, इसका पक्षांतर कर दीजिए, cosec x into sine square x. फिर सरल करिए, cos x is equal to ये वन बाई साइन एक्स और इंटू साइन स्क्वायर एक्स, एक साइन एक्स कैंसिल हो गए ऊपर नीचे। इसको आप लिख सकते हैं बच्चों cos x is equal to sine x, यानी sine x by cos x is equal to one, that is tan x is equal to one. X निकालना है बच्चों, then x is equal to लिखा जा सकता है टेन इनवर्स वन। अब वन किसका टेन है बच्चों, जो इसके टेन इनवर्स के रेंज में आए, तो tan inverse of tan pi by four.
Is equal to pi by four लिखा जा सकता है। क्यों? Which belongs to open interval minus pi by two से पाई बाई टू। ये क्या है बच्चों? टेन इनवर्स फ़ंक्शन का रेंज है। चूँकि पाई बाई फोर इसके रेंज के अंतर्गत आ रहा है, इसका मतलब x का मान पाई बाई फोर। अतः लिख सकते हैं देयरफॉर बच्चों, अभिष्ट हल, रिक्वायर्ड सॉल्यूशन, अभिष्ट हल x is equal to pi by four, ये हम जवाब दे सकते हैं। ठीक है, नोट करें बच्चों।